तो दोस्तों, आप सब लोगों को पता ही होगा कि भारत के द्वारा AMCA मार्क टू एयरक्राफ्टों के इंजनों को डेवलप करने को लेके फ्रांस, अमेरिका और ब्रिटेन जैसे देशों के साथ लगातार बातचीत किया जा रहा है। और दोस्तों, इन तीनों देशों को अगर देखा जाए तो इनमें फ्रांस का संभावना सबसे अधिक है, क्योंकि लगातार फ्रांस के तरफ से भारत के सामने AMCA एयरक्राफ्टों के इंजनों के डेवलपमेंट को लेके एक के बाद एक नया Offer भी रखा जा रहा है और कुछ रिपोर्टों के मुताबिक ये Offer काफी आकर्षणीय भी है। हालांकि अब तक भारत के द्वारा कौन से कंपनी के साथ नए इंजनों का डेवलपमेंट किया जाएगा इसका चुनाव नहीं किया गया। पर दोस्तों, इस दरमियान ब्रिटेन के रोल्स रॉयस कंपनी के तरफ से भारत के सामने एक ऐसा बड़ा Offer रख दिया गया है जो कि फ्रांस और अमेरिका को काफी अधिक चिंता में डाल सकता है। मीडिया रिपोर्टों में दावा किया जा रहा है कि रोल्स रॉयस के तरफ से AMCA इंजनों के को डेवलपमेंट को लेके फुल ट्रांसफर ऑफ Technology और एक ज्वाइंट डेवलपमेंट का Offer रखा गया है, जो कि नो डाउट इंडिया के लिए काफी आकर्षणीय Offer होगा और इससे इंडिया के कई तरीके के जरूरतों को इन इंजनों के सहारे पूरा किया जा सकेगा। अब दोस्तों, यहाँ पे आप लोगों के जानकारी के लिए बता दूं कि AMCA मार्क टू एयरक्राफ्ट के लिए भारत एक ताकतवर तरीन मतलब 110 से 120 किलोन्यूटन थ्रस्ट वाले ऐसे इंजनों को चाहता है जो कि सिक्स जनरेशन के Technology से लैस हो और इंजनों को केवल मात्र विदेशी कंपनियों के साथ मिलकर ज्वाइंट डेवलप्ड ही नहीं करना है, बल्कि इंजनों के इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट और ट्रांसफर ऑफ Technology भी भारत के पास होना चाहिए। और मीडिया रिपोर्ट में दावा किया जा रहा है कि अब भारत की इन शर्तों को मानने के लिए एक तरीके से ब्रिटेन के रोल्स रॉयस कंपनी तैयार हो चुका है और मीडिया रिपोर्टों के मुताबिक रोल्स रॉयस कंपनी के फ्यूचर प्रोग्राम चीफ एलेक्स जियोन के तरफ से हाल ही में एक बयान देते हुए ये भी बताया गया है कि रोल्स रॉयस केवल मात्र AMCA एयरक्राफ्टों के इंजनों को ज्वाइंट डेवलप्ड ही भारत के साथ नहीं करना चाहता है, बल्कि इसके ट्रांसफर ऑफ Technology और इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट को भी भारत को देने के लिए तैयार है। और उनके द्वारा अपने बयान में ये भी बताया गया है कि इन इंजनों के को डेवलपमेंट के बाद इंजनों के जो फुल ओनरशिप है वो भारत के पास ही रहेगा और इंजनों के को डेवलपमेंट तक ही रोल्स रॉयस भारत के साथ रहेगा, जबकि इसके बाद प्रोडक्शन और बाकी सभी काम का जिम्मेदारी भारत के पास होगा, जिससे कि एक तरीके से भारत को नॉलेज ट्रांसफर का भी गारंटी मिलेगा और इंडिजीनियस कैपेबिलिटी को एनहेंस करने को लेके भी एक गारंटी मिलेगा। मिस्टर जियोन के तरफ से कुछ भारतीय मीडिया रिप्रेजेंटेटिवों के सामने बयान देते हुए ये भी बताया गया है कि वो और उनके कंपनी भारत के साथ मिलकर काम करने के लिए काफी अधिक उत्सुक है और भारत को नॉलेज शेयर के साथ साथ संपूर्ण ट्रांसफर ऑफ Technology के लिए भी तैयार है। अब दोस्तों, ये जो Offer रखा जा रहा है ये असल में अमेरिका और फ्रांस को काफी परेशान कर सकता है। हालांकि इसी तरीके के सिमिलर Offer फ्रांस के द्वारा भी भारत के सामने रखा गया है, पर दूसरी तरफ अगर अमेरिका को देखा जाए तो अमेरिका AMCA मार्क टू एयरक्राफ्टों के इंजनों के डेवलपमेंट में भारत के साथ जुड़ना तो चाहता है, लेकिन भारत के शर्तों के मुताबिक ना कोई नए कोर का Offer कर रहा है और ना ही इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट भारत को शेयर करने के लिए तैयार है। जबकि फ्रांस के द्वारा ऑलरेडी एक नए कोर के साथ मतलब संपूर्ण नए इंजन को डेवलप करने को लेकर भारत के सामने Offer रखा जा चुका है और कुछ ही दिन पहले फ्रांस के भी एक वरिष्ठ अधिकारी के तरफ से इसी तरीके के सिमिलर Offer मतलब 100% ट्रांसफर ऑफ Technology और इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट शेयरिंग को लेकर भी भारत के सामने प्रस्ताव रखा गया था।
और दोस्तों खाली इतना ही नहीं, बल्कि रोल्स रॉयस कंपनी के वरिष्ठ अधिकारी के तरफ़ से अपने बयान में हर अठारह महीने में भारत में प्रोड्यूस एक नए इंजन को सर्टिफाई करने को लेकर भी प्रस्ताव रखा जा रहा है। मतलब बाद में इन इंजनों को जब भारत में प्रोडक्शन किया जाएगा तो इंजनों का क्या कंडीशन रहेगा और प्रोडक्शन में किसी भी तरीके का कोई भी चुनौती ना आए और भारत को किसी भी तरीके से बाद में कोई टेक्निकल फॉल्ट का सामना ना करना पड़े, इसे लेके भी भरोसा दिया जा रहा है। यहाँ पे दोस्तों आप लोगों को ये भी जान के रखना चाहिए कि भारत असल में को डेवलप्ड इन इंजनों के ट्रांसफ़र ऑफ़ टेक्नोलॉजी के साथ इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट अपने पास इसीलिए रखना चाहता है ताकि इन इंजनों के संपूर्ण टेक्नोलॉजी भारत के पास हो और भारत के हाथ में किसी भी तरीके का कोई रेस्ट्रिक्शन ना हो, जिससे कि ना इंजनों को एक्सपोर्ट करने को लेकर भारत को किसी भी कंपनी से या किसी भी गवर्नमेंट से कोई अनुमति लेना ना पड़े और ना ही इंजनों को मॉडिफाई करने के लिए और ना ही इंजनों के टेक्नोलॉजी को अन्य इंजनों में इस्तेमाल करने के लिए कोई अनुमति चाहिए हो। रिपोर्ट में यह भी दावा किया जा रहा है कि AMCA मार्क टू एयरक्राफ्टों के इंजन के अंतर्गत जो 110 से 120 किलोन्यूटन थ्रस्ट वाले इंजनों को भारत डेवलप करना चाहता है, असल में उन इंजनों का उपयोग केवल मात्र एएमसीए मार्क टू एयरक्राफ्टों में ही नहीं होगा, बल्कि इसके साथ साथ आने वाले समय में तेजस मार्क टू और ट्विन इंजन डेगवेस फाइटर एयरक्राफ्टों में भी इसका उपयोग हो सकता है और इन इंजनों को एक सिक्स जनरेशन के इंजन के रूप में भारत इसीलिए भी डेवलप करना चाहता है ताकि एएमसीए मार्क टू एयरक्राफ्टों के इंजनों के रिक्वायरमेंटों को पूरा करने के बाद आवश्यकता पड़ने पर इन इंजनों के सहारे एक सिक्स जनरेशन के एयरक्राफ्टों का भी डेवलपमेंट किया जा सके। जबकि वहीं पे रिपोर्टों के मुताबिक भारत इन इंजनों के टेक्नोलॉजी को अपने पास इसीलिए रखना चाहता है ताकि इसके डेरिवेटिव वेरिएंट मतलब इसके हाई स्केल और लो स्केल वेरिएंटों को बनाया जा सके, जिसका उपयोग अलग अलग एयरक्राफ्टों के प्रोजेक्ट में इवन ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्टों में भी किया जा सके। और फ़िलहाल जिस तरीके से रोल्स रॉयस जैसे कंपनी भारत के सामने कंप्लीट टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र और इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट शेयर करने को लेकर प्रस्ताव रख रहा है, इसे देखते हुए तो यही लग रहा है कि भारत का ये जो सपना है ये पूरा होने में शायद और ज़्यादा समय ना लगे। जबकि फ्रांस के सैफ्रॉन के द्वारा भी लगभग इसी तरीके का ऑफ़र भारत के सामने रखा गया है, जिसका सिंपल मतलब यह है कि अब एएमसी एयरक्राफ्टों के इंजनों के डेवलपमेंट को लेकर जो रेस है वो फ्रांस और ब्रिटेन के बीच में ही है। और अमेरिका के हठधर्मी के वजह से एक तरीके से आप कह सकते हैं कि अमेरिका फ़िलहाल इस रेस से बाहर ही है। अब दोस्तों, एक तरफ़ जहाँ पे जेट इंजनों के डेवलपमेंट को लेकर बड़ा खबर आ रहा है तो वहीं पे दूसरी तरफ़ जो हल्के वज़न के टैंक मतलब जोरावर टैंक है, उसमें इस्तेमाल होने वाले इंजन को लेकर अब तक कोई क्लियर खबर नहीं आया। यहाँ पे आप लोगों के जानकारी के लिए बता दूँ कि कुछ ही समय पहले एल के फैसिलिटी में जोरावर टैंकों को रोल आउट किया गया था और मीडिया रिपोर्टों के मुताबिक अब इंडियन आर्मी के द्वारा इन टैंकों के कुछ ट्रायलों को अंजाम दिया जाएगा और ट्रायल समाप्त होने के बाद संभावित इन टैंकों के प्रोडक्शन के काम को शुरू कर दिया जाए। पर दोस्तों, वहीं पे आप लोगों को यह भी जानकारी रखना चाहिए कि जोरावर टैंकों का डेवलपमेंट नो डाउट एक रिकॉर्ड टाइम के अंदर हुआ है, लेकिन टैंकों के रोल आउट को लेकर बताया जा रहा है कि ये थोड़ा सा डिले हुआ है। हालाँकि ये डिले इतना बड़ा नहीं है, पर डिले के पीछे असल कारण इसमें इस्तेमाल होने वाले एम का इंजन बताया जा रहा है। अब दोस्तों, कुछ महीने पहले तक भी मीडिया रिपोर्टों में दावा किया जा रहा था कि इन टैंकों में पहले एमटीयू के इंजनों को उपयोग करने का बात कहा जा रहा था, लेकिन कुछ कारणों के वजह से मतभेद पैदा हुआ और भारत के द्वारा एमटीयू के इंजनों के जगह में अमेरिकी कंपनी कॉमेंस के तरफ़ से सप्लाई किया हुआ इंजनों का उपयोग इन टैंकों में किया जाएगा। पर दोस्तों, टैंकों के रोल आउट के बाद अब एक बहुत बड़ा सवाल बना हुआ है कि जो कॉमेंस का इंजन है, क्या ये प्रोडक्शन वेरिएंटों में इस्तेमाल होगा या फिर जिस वेरिएंट को रोल आउट किया गया है उसमें भी कॉमेंस का ही इंजन का उपयोग हो रहा है। फ़िलहाल दोस्तों, कहीं से भी ये क्लियर नहीं हो सका कि जोरावर टैंकों के जो प्रोटोटाइप को रोल आउट किया गया है उसमें कॉमेंस का इंजन इस्तेमाल हुआ है या फिर जर्मन कंपनी एमटीयू का। अब दोस्तों, मैं ये इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि कुछ मीडिया रिपोर्टों में दावा किया जा रहा है कि एमटीयू कंपनी के तरफ़ से ऑलरेडी भारत को M T U eight V one nine nine T E twenty one इंजनों का सप्लाई किया जा चुका है, जबकि एक्सपोर्ट डेटा के मुताबिक कॉमेंस कंपनी के तरफ़ से भी अपने V T A nine zero three E T seven sixty इंजनों का सप्लाई ऑलरेडी भारत को किया जा चुका है। अब दोस्तों एमटीयू के जिन इंजनों के सप्लाई का बात कहा जा रहा है, वह असल में 600 किलोवाट या फिर कहे तो 804 हॉर्स पावर आउटपुट कर सकता है, जबकि कॉमेंस के टी सेवन सिक्सटी जो मॉडल है, वो पिछले वाले वर्जन मतलब V T A nine zero three E T seven fifty के मुकाबले में अधिक ताकतवर है और मॉडिफाइड वर्जन है और पिछले वाले जो वर्जन था वो करीब करीब 567 किलोवाट या फिर कहे तो 760 हॉर्स पावर तक जनरेट कर सकता है। और फ़िलहाल दोनों कंपनी के तरफ़ से ही क्लेम किया जा रहा है कि भारत के लिए उनके इंजनों का सप्लाई ऑलरेडी हो चुका है। अब दोस्तों, एक बात तो ये साफ़ है कि जब जोरावर टैंकों का डेवलपमेंट हो रहा था, तब भारत की तरफ़ से एमटीयू इंजनों को इस्तेमाल करने का बात कहा गया था। पर टैंकों के डेवलपमेंट के लास्ट दौर पे एमटीयू इंजनों की जगह में कॉमन्स के इंजनों को उपयोग करने का बात भी रखा गया। और इसी वजह से फ़िलहाल डाउट बना हुआ है कि इन टैंकों में फ़िलहाल कौन से इंजनों का उपयोग हुआ है। अब दोस्तों, यहाँ पे आप लोगों के जानकारी के लिए बता दूँ कि फ़िलहाल भारत जोरावर टैंकों को एक 25 टन कैटेगरी के हल्के वज़न के टैंक के रूप में डेवलप किया है, जिसका उपयोग हाई ऑल्टीट्यूड रीजन मतलब हिमालयन बॉर्डरों में किया जाना है। और एग्जैक्टली अगर कहा जाए तो लाइन ऑफ़ एक्चुअल कंट्रोल मतलब चाइना के साथ लगे हुए बॉर्डरों में ही इन टैंकों का अधिकतम डिप्लॉयमेंट होगा, क्योंकि दूसरी तरफ़ चाइना के द्वारा भी अपने 35 टन के हल्के वज़न के टैंक मतलब टाइप 15 टैंकों का भी डिप्लॉयमेंट किया गया है। जबकि पहाड़ी एरिया में डिप्लॉय करने का मतलब यह नहीं कि केवल मात्र इसका डिप्लॉयमेंट चाइना के साथ लगे हुए बॉर्डर में होगा, क्योंकि कुछ पहाड़ी क्षेत्र पाकिस्तान के साथ भी लगे हुए बॉर्डर रीजन में है मतलब यहाँ पे भी इन टैंकों का डिप्लॉयमेंट हो सकता है। और हाई ऑल्टीट्यूड रीजन में डिप्लॉय करने के कारण भारत के द्वारा इन टैंकों में 1000 हॉर्स पावर के इंजनों को उपयोग करने का बात कहा गया था, ताकि टैंकों के पावर टू वेट रेशियो अधिक हो, जिससे कि हाई ऑल्टीट्यूड रीजन में टैंकों को किसी भी तरीके का मुश्किल ना आए और इसके मैन्यूवरेबिलिटी भी हाई हो। पर दोस्तों एमटीयू के तरफ़ से और कॉमेंस के तरफ़ से फ़िलहाल जिन इंजनों को सप्लाई करने का बात कहा जा रहा है, वो करीबन 800 से साढ़े आठ हॉर्स पावर तक ही जनरेट कर सकता है और इसी वजह से भी डाउट हो रहा है कि शायद प्रोडक्शन वेरिएंटों में भारत के द्वारा कुछ और इंजनों का उपयोग किया जाए, जबकि इसके प्रोटोटाइप में एमटीयू के इंजनों का भी उपयोग हो सकता है, क्योंकि इन इंजनों के सहारे केवल मात्र प्रोटोटाइप के परफॉर्मेंस को ही जांचना है और केवल एक प्रोटोटाइप के द्वारा ही ये परफॉर्मेंस जांचा नहीं जाएगा, बल्कि इंडियन आर्मी के सामने संभावित आने वाले समय में कुछ और प्रोटोटाइपों को भी रखा जाए। अब ऐसे में प्रोडक्शन वेरिएंटों में नो डाउट ताकतवर तरीन इंजनों का उपयोग होगा और संभावनाएं तो अधिक है कि यहाँ पे कॉमेंस के इंजनों का ही उपयोग किया जाए, क्योंकि कॉमेंस के तरफ से जो नए इंजन के सप्लाई का बात कहा जा रहा है वो पुराने इंजनों के मुकाबले मॉडिफाइड इंजन है और फिलहाल इसके एक्चुअल आउटपुट के बारे में जानकारी नहीं है, जिससे कि अंदाजा लग रहा है कि ये साढ़े आठ सौ हॉर्स पावर से भी अधिक आउटपुट जनरेट कर सकता हो। पर दोस्तों नो डाउट इस तरीके के दो इंजनों के सप्लाई के खबर आने के बाद जोरावर टैंकों में इस्तेमाल होने वाले इंजन को लेके एक बहुत बड़ा कंफ्यूजन बन रहा है। पर आप लोगों को यह भी बता दूं कि भारत के द्वारा जो अमेरिका से स्ट्राइकर जैसे व्हीकलों को खरीदने का बात कहा जा रहा है, उनके भी इंजन रिप्लेसमेंट के रूप में कॉमेंस के तरफ से ही नए इंजनों का ऑफर किया गया है, जिससे कि काफी अधिक संभावना है कि कॉमेंस के इंजनों का ही भारत उपयोग करे। दोस्तों आप लोगों को क्या लगता है कि भारत के द्वारा अपने टैंकों में कौन से इंजनों का उपयोग किया जा सकता है और कौन से इंजन का उपयोग शायद किया गया होगा, कमेंट करके अपना राय अवश्य दीजिए। दोस्तों आज के इस वीडियो को यहीं पे ही करते समाप्त। किसी और एक दिन किसी और एक वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।